एक किसान था, उसने जवार बोई, जब फसल पक गई, एक शेर आया और खेत में घुस गया। किसान एक छप्पर पर बैठा हुआ था। शेर ने उसे कहा, नीचे उतरू मैं तुम्हें खा जाऊंगा। किसान ने कहा कि ओ भी तो मैं दुबला पतला हूं, मैं जरा खा पी कर मोटा हो जाऊं तो मुझे खा लेना। शेर रोजाना आता और कहता, मैं तुम्हें खा जाऊंगा। किसान उसके खौफ से लागर होता गया। उसकी बीवी ने उससे दरियाफत किया कि खूब खा पी लेते हो मगर दबले होते जा रहे हो। किसान ने कहा कि एक शेर रोजाना आता है, मुझे डराता है कि मैं तुम्हें खा जाऊंगा, मैं उस लिए दबला हो रहा, किसी दिन शेर मुझे खा जाएगा। पत्नी ने पूछा कि शेर कब आएगा? दोपहर में किसान ने कहा। तब उसकी पत्नी पुरुषों के कपड़े पहनकर घोड़े पर सवार हो गई और हथियार उठा लिए। हे सवार, मुझे शेर के पैरों के निशान नहीं दिखे। सवार ने पूछा कि शॉल के नीचे वह मोटी काली चीज क्या पड़ी है? किसान ने कहा, यह लकड़ी है, मैंने इसे हक्का जलाने के लिए रखा है। पत्नी ने कहा, इसमें से कुछ हिस्सा मेरे लिए काट दो और मैं इसे राजा के पास ले मैं इसे उसके पास ले जाऊंगा, वह भी शराब पी लेता है। किसान ने शेर से पूछा कि अब मुझे क्या करना चाहिए? शेर ने कहा, अब मेरा कान काट दो। किसान ने शेर की काट काट ली। पत्नी ने कहा, मुझे इससे बड़ा टुकड़ा दे दो। शेर ने कहा, अब दूसरा कान भी काट दो। किसान ने दूसरा कान भी काट दिया। पत्नी ने गुस्से में कहा, तुम इस पेड़ के तने से एक बड़ा टुकड़ा क्यों नहीं काट लेते? तब शेर ने कहा, अब मेरी पूंछ काट दो और हिरण की पूंछ भी काट दो। पत्नी ने कहा, तुम थोड़ा काटो, रहने दो, मैं खुद काट लूंगी। यह सुन यह सुनकर शेर भाग गया। सामने से एक सियार आया और उसने शेर से पूछा, क्या तुम्हारे कान और पूंछ भी कट गए हैं? खून बह रहा है और तुम भाग रहे हो, तुम्हें क्या हो गया है? शेर ने कहा कि राजा की सेना ने मुझ पर हमला किया है, मेरे कान काट दिए हैं और मेरी पूंछ, भगवान ने मेरी जान बचा ली है। सियार ने कहा, अरे कायर, तुझे एक स्त्री ने धमकी दी है, न राजा को न सेना को। एक औरत ने तुम्हारे कान और पूंछ भी काट दी। शेर ने कहा, मैंने सेना और मंत्री को अपनी आंखों से देखा है। सियार ने कहा कि यह एक औरत थी।
आओ मैं तुम्हें दिखाता हूं। शेर ने कहा, मैं तुम्हारे साथ चलूंगा और उसका एक सिरा मेरे गले में भी डाल दो। फिर सियार ने अपने गले में और शेर के गले में भी रस्सी डाल दी और दोनों साथ साथ चल दिए। सवार ने शेर को सियार द्वारा खींचे जाते देखा और सियार से पूछ।
तुमने बादशाह से वादा किया था कि मैं चौदह शेर तुम्हारे पास लाऊंगा, अब सिर्फ एक लेकर आए हुआ भी कान कटा। ये सुनते ही शेर भाग खड़ा हुआ और गीदड़ को घिसीटता चला गया। गीदड़ का सर तन से जदा होगा, टांगें भी टूट गईं और मर गया। शेर अपने कटे हुए कान और दम बिना भागे किसान और उसकी पत्नी बाजरे के खेत में सुखपूर्वक रहने लगे।